हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर सेवन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है लाइफ स्टाइल ऑफ राजस्थान। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, fill in the blanks with correct word. बच्चों, सही वर्ड से ब्लैंक्स को फिल करना है। Words are Jaipur, millet, milk, turban, Haryana and Gujarat. First is holds main place in Rajasthan food. Rajasthan के भोजन में सबसे मुख्य स्थान किसका है? मिलेट का, बाजरे का। Next is in Rajasthan ordinary guests are served a glass of. Rajasthan में साधारण मेहमानों को क्या सर्व किया जाता है? मिल्क दिया जाता है। Next is the neighbouring states of Rajasthan are. Rajasthan के पड़ोसी स्टेट कौन कौन से हैं? Haryana and Gujarat. Rajasthani folkwear on the head. Rajasthani लोग सिर पर क्या पहनते हैं? टर्बन पहनते हैं, यानी कि पगड़ी पहनते हैं। Next is the capital of Rajasthan is. Rajasthan की कैपिटल क्या है? जयपुर है। Next question is tick right for true. सही के लिए सही का निशान लगाएं and cross for false sentences, और गलत के लिए गलत का निशान लगाएं। First is chole bhature is a famous food item of Rajasthan. Chole bhature Rajasthan का एक फेमस फूड आइटम है, तो बच्चों ये गलत है, यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। Wheat crop is also grown in Rajasthan. Rajasthan में गेहूं की फसल को उगाया जाता है। Yes, it is also right. Next is Indira canal is the largest canal in India. Bharat में इंदिरा जो नहर है वो सबसे बड़ी नहर है, तो बच्चों ये गलत है, तो इसलिए यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। Next is people of Rajasthan give water to special guest. जो विशेष मेहमान होते हैं उन्हें राजस्थान के लोग पानी देते हैं, पानी पिलाते हैं। Yes, it is also right. Next question is the people of Rajasthan know the value of each drop of water. Rajasthan के लोग पानी की एक एक बूंद की वैल्यू जानते हैं। That is why, यही कारण है, दे यूटिलाइज it widely, वे इसे बुद्धिमानी से उपयोग करते हैं। Have you ever faced shortage of water. क्या आपने कभी पानी की कमी का सामना किया है इन योर लाइफ, अपने जीवन में? How did you manage, आपने इसको कैसे मैनेज किया? आंसर इज येस, हाँ। We once faced water shortage during summer time. हमने गर्मियों के समय में एक बार वाटर की शॉर्टेज को फेस किया। एट द टाइम, उस समय we got the water from the water tanker provide by the society. उस समय हमें सोसाइटी के द्वारा प्रोवाइड किए गए टैंकर से पानी मिला और हमने बहुत ही कम पानी में अपना काम चलाया। Question is identify the animal in the picture. Picture में दिए गए एनिमल को आइडेंटिफाई कीजिए, पहचानिए and write a few lines on its features and uses. और इसके उपयोग और फीचर्स के आधार पर इसके बारे में कुछ लाइंस लिखिए। तो बच्चों, in this picture this animal is कैमल, ये ऊँट है। Camel is the main animal of the desert. Camel रेगिस्तान का मुख्य एनिमल है। Due to the padded feet, इसके गद्देदार फीट होने के कारण the camel can walk in the sand field more easily than other animals. दूसरे एनिमल्स की अपेक्षा ये रेत में आसानी से चल सकता है। It being hump he can live without drinking water for many days. इसके कुबड़ होने के कारण यह कई दिनों तक बिना पानी पिए रह सकता है। Camel is the main means of transport in the desert. रेगिस्तान में कैमल यातायात का मुख्य साधन है। दैट इज वाई, और यही कारण है, it is called the ship of the desert. इसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। It is used for ploughing and pulling vehicles. इसे खेत जोतने और व्हीकल्स को खींचने के लिए यूज किया जाता है। Colourful pattu blankets are made from camel's wool. Camel की वूल से, ऊन से कलरफुल रंग बिरंगे पट्टू जिन्हें ब्लैंकेट कहते हैं बनाए जाते हैं। Life skill health and hygiene. Question is what special precaution should we take to stay healthy. हमें हेल्दी रहने के लिए क्या-क्या विशेष प्रिकॉशंस अपनाने चाहिए? Answer is we should take bath daily. हमें रोजाना नहाना चाहिए। We should brush our teeth twice a day. हमें दिन भर अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए। We should wash our hands with soap before and after eating. खाना खाने से पहले और बाद में हमें अपने हाथों को साबुन से धोना चाहिए। We should consume more and more fruits and green vegetable. हमें फल तथा हरी सब्जियां अधिक से अधिक खानी चाहिए। We should cut nails on time. हमें नियमित रूप से नेल्स कट करने चाहिए। We must do exercise और योगा डेली। हमें रोजाना व्यायाम और योगा करना चाहिए। We should keep our surroundings clean. हमें अपने आसपास के वातावरण को साफ रखना चाहिए। We should drink clean water. हमें साफ पानी पीना चाहिए। Now question is how do you take care of the cleanliness of our school and home. आप अपने घर की तथा अपने स्कूल की सफाई को कैसे करते हैं, उसकी कैसे देखभाल करते हैं? Answer is the garbage is thrown in the dustbin. जो स्कूल का कूड़ा कचरा होता है उसे क्लास में नहीं डालते हैं, इधर उधर ग्राउंड में भी नहीं डालते हैं, उसे कहाँ पर डालते हैं? उसे डस्टबिन में डालते हैं। After using the toilet pour water into it etcetera. और टॉयलेट का यूज़ करने के बाद उसमें वाटर डालते हैं। तो इस तरीके से हम अपने स्कूल की और अपने घर की सफाई रखते हैं। नेक्स्ट इज संस्कार शाला। Never give up on what you really want to do.
आप जो वास्तव में करना चाहते हैं उसे कभी भी गिव अप ना करें, कभी ना छोड़ें। The person with big dream is more powerful than one with all the facts. एक ऐसा व्यक्ति जिसके बड़े बड़े ड्रीम्स हैं, सपने हैं, वह उस व्यक्ति से अधिक पावरफुल होता है जो तथ्यों के साथ होता है। किसने कहा है? एल्बर्ट आइंस्टीन ने। Eat drink any brown colour food. आज आप बच्चों भूरे रंग का कोई भी फूड आइटम खाएंगे, like chikoo, kiwi, boiled potato, chocolate shake, Bournvita milk और एनी अदर फूड। गेम, तोता उड़ मैना उड़, प्ले विद योर फैमिली, अपनी फैमिली के साथ खेलें। Activity of the day with the help of elders, अपने एल्डर्स की मदद से प्रिपेयर अ फैमिली ट्री, एक परिवार वृक्ष बनाएंगे, एटलीस्ट ऑफ थ्री जनरेशन, कम से कम तीन पीढ़ियों का। Daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balanced diet, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित भोजन लें। Avoid touching your face and wash your hands frequently, अपने फेस को छूने से बचें और हाथों को बार बार धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.